आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Good morning students. तो आज का हमारा क्वेश्चन है, a dash is the device used to measure heat. अगर मुझे heat मेजर करना है तो मुझे कौन सा डिवाइस यूज करना पड़ेगा? तो जो डिवाइस यहाँ यूज होता है वो कहलाता है कैलोरीमीटर। ठीक है, तो कैलोरीमीटर एक ऐसा डिवाइस है जिसको हम हीटिंग के लिए यूज करते हैं, हीटिंग को मेजर करने के लिए यूज करते हैं। तो कैसे बेसिकली काम कैसे करता है यार, देखो हमें पता है heat is equal to M C delta T, ये फॉर्मूला हमारे पास एग्जिस्ट करता है। ठीक है, एम होता है मास, सी होता है स्पेसिफिक heat. ठीक है, स्पेसिफिक heat मतलब कितना अमाउंट ऑफ heat लग रहा है वन यूनिट मास को वन डिग्री टेम्परेचर राइज करने के लिए। ठीक है, तो ये पर यूनिट मास के लिए तो हमने टोटल मास मल्टीप्लाई कर दिया। ठीक है, और यहाँ से हम लोगों ने क्या किया, टेम्परेचर मल्टीप्लाई कर दिया, तो हमें पता चल जाएगा कि कितना अमाउंट ऑफ heat जो है वो जनरेट हो रहा है। तो कैलोरीमीटर के लिए हमारे पास स्पेसिफिक heat नोन होती है, मास तो हमें पता ही होता है, हम कैलकुलेट कर सकते हैं सिंपली, और टेम्परेचर जो है इसका चेंज हम लोग थर्मोमीटर की मदद से देख सकते हैं। ठीक है, और इन सारी बातों को हम लोग डाल के मेजर कर सकते हैं कि कितना heat जो है उसने अब्जॉर्ब किया। ठीक है, और इसी का इस्तेमाल हम लोग जनरली सारे हीटिंग एक्सपेरिमेंट्स में करते हैं क्योंकि इसकी वैल्यूज काफ़ी करेक्टली नोन होती है हमारे लिए। तो I hope ये क्वेश्चन आप सबको समझ में आ गया होगा।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।